दुनिया में एक चीज है जो हर किसी को चाहिए वो है पैसा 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 जी हां दोस्तों पैसा तो हर किसी को चाहिए तो आज हम लोग बात करेंगे पैसो के बारे में तो हम बात करेंगे कि स्पोर्ट्स में कितना पैसा है क्रिकेट में तो आपने देखा ही है सोना भी ह अभी तो आपने IPL का ओक्षन भी देखा था पेछले हफ्ते सबसे मेंगा प्लेयर गया था ऑस्टेलियन पेसर मिचल स्टार्क कॉलकता नाइट राइडर्स में तो गौतम गंबीर ने बोला तू मुझे चाहिए मिचल स्टार्क तू मेरे टीम में खेल मैं तुझे 24 करोड सब्सक्राइब कर दोगिन ने मिचल स्टार्क के आसा प्रायोरीटी नहीं दिये इसने कंट्री को प्रायोरिटी है और हमेशा अपनी कंट्री को पहले रखए जब लोग VL कोप की प्रपेरेशन्स करता था तो भी आज 24 में देखोगे तो सबसे जादा मेंगा प्लेयर वही है तो सोच रहे हूं कितनी मतलब बड़ी बात है मिचल स्टार्क के लिए चीज तो मिचल स्टार्क को कॉलकाता नाइट राइडर्स ने आज तक के हिस्ट्री में सबसे ज्यादा महेंगा प्लेयर लिया है चौबीस करोड में तो हम नगर बात करें फुटबॉल की तो नेमार जुनियर 2017 में था है तेंगे ट्रांसवर 222 मिलियन यानि कि अगर आप इंडियन रुपी में देखोगे उस पैसे को देख भी पाऊगे के नहीं मैं तो नहीं देख पाऊंगा 2030 करोड 2030 करोड में ने अपना ट्रांसवर करवाया था बार्सलोना टीम है एक स्पेंग क कि उससे PSG में गया था पैरिस जो फ्रांस में आता है तो वह आज तक का वर्ल्ड रिकॉर्ड ट्रांसवर पी है 222 मिलियन तो अगर आप कंपेर करो तो क्रिकेट में थोड़ा पैसा कम है थोड़ा नहीं थोड़ा से जाधा पैसा कम है फुटबॉल में पर फैंस भी फुट पूरा दुनिया देखता है फुट बॉअ को पैसो बात करें तो हां यह बात है कि नेमार जो है उसमें वो पूरा साल खेलेगा अपने कॉंट्रैक्ट में खेलेगा और मिचल स्टाग जो है वो सिर्फ 14 मैचिस खेलेगा 14 मैचिस खेलेगा कितने में 24 करोड में तो उसको समझ रहे हो आप एक बॉल का उसको मिलेगा 7 लाक रुपए तो अगर वो 14 मैचिस में चलाएगा कितना होता है 336 बॉल कुछ होता है अगर 14 मैचिस के इसाफ से देखे तो फिर वो उसको मिलेगे 24 करोड रुपए तो अगर वो इंजड होता है या किसी रीजन से नहीं खेल पाता है या अगर समझो उसकी बहुत मार पिटा ही हो रही है औ क्योंकि उसको उसमें खरीदा गया है कॉलकाता नाइट राइडर्स ने यह वर्ल आज तक की हिस्ट्री में सबसे जाधा मेंगा प्लेयर है मिचल स्टार्क फूटबॉल में था नेमार जुनिया जो बार्सलोना से पीएजी जैसे मैंने आपको बताया तो पैसा तो स्पोर्ट में जो अभी ग्रोव हुई है स्पोर्ट पहले से जाधा फिर वो क्रिकेट हो या फूटबॉल पैसा तो भाई बहुत आया है तो सोच रहे हो आप कितना पैसा है स्पोर्ट में तो बस यह था हमारा आज का वीडियो कि कंपेर अगर करें तो दोनों को कंपेर नहीं किया हमन झाल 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 झाल